दिल्शाद गाडन जो कि गोलगप्पे की शौप यहां राजू चाट कॉर्णर के नाम से यह मशूर और यहां इनके नीनू लगा हुआ है यहां पर यो संडे का दिन जब होता है तो लेडी जब तक गोलगप्पे ना खाएं तब तक इनका टेस्ट पूरा नहीं होता जाए के नाम से जाएं यहां गाडना कान जाता है यहां आप अकेले आते हो, आज तो आप साशुमा जी के साथ आए हो, अच्छा, और इनको पती जी भी खाते हैं इनके साथ, कभी उनको भी लेके आती हो, क्योंकि फीमिल तो बहुत कम, फीमिल तो हमेशा गोलकप्पी खाती हैं, और जो जेंट सोते हैं, वो उनकी मजबूरी में जब आते हैं तो खा लेते हैं, तर मुझे भी लगता है, आज यहां पर जो गोलकप्पे खाए, तो खुछ तो श्वाद में अच्छे थे, तो आप क्या कहना चाते हो, तो दर्सकों को जो यहां पर आए हैं, यहां पर आच्छा टेस्ट है, अमें चाफी जीं से आते है अच्छा जब से साधी के बाद से लेके आज तीन चार साल हो गए हैं तब से आपको केवल यह राजू चाट कॉर्णर यहीं के गोलकप्य अच्छे लगे बट आपको इससे पहले भी तो जहां रहते होगे वहां के स्कूल में पड़े थे तक्षे और उसके बात जाके अब आपको अच्छे लगे और हमारा कनिश्क भी गोलकप्य खा रहा है सूक इपक्री खा रहा है आपको भी गोल कबभभ खाने का यहां पर लगा है चसका बहुत सालों से पता है बहुत साल का मतलब 2 साल 5 साल मैं लेके जाती पर रहे हैं कहड़े हो के बहुत कम खाई तो कितने साल हो गए होंगे आपको वैसे 15 साल के क्या ये बाई इतना ही बड़ा था यह बहिया तुम 15 साल से आपका यह लगाया जा रहा है तो तुम दोनों तभी से हो या बदल गए हो 95 से लग रहा है 95 से तो अब इस चौबिस साल पाच उन्टी साल होगे तो आपकी तो उमर भी नहीं लग रही है थी आरे बादर लगा दे बले आच्छा आच्छा के पास यदि आप वो गोल गप्पे दिलसाथ गाडन के खाने हैं तो आप यहाँ पर आके जब चाहे तब खाएं और संडे की दिन पर इनका स्पेसल रेट होते हैं यह दो पैसे का भी डिस्काउंट नहीं करते और यहाँ पर जो इनके बने हुए ग्राग हैं वो बिना कुछ रेट पूचे हो बस खाने में लग जाते हैं और खाके निकल जाते हैं मेरी सुब कामना है कि यहाँ पर लोग आएं और गोल गप्ते खाएं मैंने भी खाए मुझे भी बहुत अच्छे लगे तैंक्यू